Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक टॉपिक जिसका नाम है human eye. तो चलिए समझते हैं इसको डिटेल में। तो स्टूडेंट्स, जैसे कि हेडिंग से क्लियर है, ह्यूमन यानी कि इंसान और आई यानी कि आंख। तो हम यहाँ पे human eye यानी कि इंसान के आंख के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, ये जो human eye होती है ये ह्यूमन बॉडी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है, एक बॉडी का पार्ट होता है जिसकी हेल्प से कोई भी इंसान, कोई भी ह्यूमन जो है वो देख सकता है। यानी कि देखने के लिए भगवान ने हमारी बॉडी को आंख दी हुई है। और स्टूडेंट्स, ये जो आई है वो बेसिकली एक आई बॉल के शेप का होता है। और अगर हम आई बॉल के डायमीटर की बात करते हैं तो ये लगभग 2.4 सेंटीमीटर होता है। और अगर रेडियस की बात करते हैं तो ये लगभग 1.2 सेंटीमीटर होता है। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, ये जो human eye होती है वो बहुत सारे पार्ट्स से मिलकर के बनी हुई होती है। तो चलिए वन बाय वन इन सभी पार्ट्स को समझते हैं। और जैसे कि आप डायग्राम देख सकते हैं, इस डायग्राम में जो आपको दिख रहा है यही है human eye. तो सबसे पहले पार्ट की बात करते हैं जो कि है कॉर्निया। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, हमारे human eye के सबसे आउटर मोस्ट यानी कि सबसे बाहर की जो लेयर होती है जो कि ट्रांसपेरेंट होती है। ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है कि जहां पे हम आर पार देख सकते हैं। तो सबसे बाहर वाली जो आउटर मोस्ट वाली जो ट्रांसपेरेंट लेयर होती है आई की, जो कि हमारी human eye को कवर करती है और इसके अलावा हमारी आई को प्रोटेक्ट करती, बचाती है, उसी को बोला गया है कॉर्निया। इसके अलावा जो भी लाइट हमारे आंख में एंटर करती है वो इस कॉर्निया के थ्रू ही यानी कि इस कॉर्निया के जरिए ही आती है। तो देखिए स्टूडेंट्स, जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, जो सबसे बाहर वाली जो लेयर है, आउटर मोस्ट लेयर है, इसी को बोला गया है कॉर्निया। तो इसी से बेसिकली आईज के अंदर जो है वो लाइट एंटर करती है। तो चलिए अब देखते हैं सेकेंड पार्ट जो कि है आइरिस। तो सबसे पहले हम इसको डायग्राम में देखते हैं स्टूडेंट्स। ये जो आप देख सकते हैं थोड़ा ब्लैकिश टाइप का जो ये मसल्स के बने हुए टिश्यूज हैं, इन्हीं को बोला गया आइरिस। अगर हम इसको एक नॉर्मल आंख के डायग्राम से दिखाएं तो ये सबसे आउटर मोस्ट वाला जो ये पार्ट आपको दिख रहा है जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है, इसको हम बोलते हैं आइरिस। तो चलिए अब इसका डिस्क्रिप्शन समझते हैं। तो जैसे कि स्टूडेंट्स अभी हमने आपको डायग्राम में दिखाया था, मस्कुलर टिश्यूज होते हैं जो कि थोड़े से डार्क कलर के होते हैं, इसी को हम बोलते हैं आइरिस। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये जो आइरिस होता है ये डार्क मस्कुलर टिश्यूज होते हैं जो कि मसल के बने हुए होते हैं और ये कॉर्निया के ठीक पीछे होते हैं। तो आप देख सकते हैं कॉर्निया के पीछे ही हैं। तो अब बात आती है कि इस आइरिस का यूज क्या होता है। तो एक्चुअली इसका यूज होता है प्यूपिल की साइज को कंट्रोल करने के लिए। अब यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि प्यूपिल क्या होता है स्टूडेंट्स। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस डायग्राम में, तो ये जो आइरिस है ये ऊपर का पार्ट है, ये नीचे का पार्ट है। तो इसके अलावा ये जो बीच का पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं प्यूपिल। अगर मैं इसको एक नॉर्मल human eye में आपको दिखाऊं तो ये देखिए, ये जो आइरिस था इसके ठीक जो अंदर है और एक ही ब्लैकिश पार्ट होता है जो मैंने अभी हाईलाइट किया हुआ है, इसको हम बोलते हैं प्यूपिल। तो ये जो आइरिस है ये बेसिकली प्यूपिल की साइज को कंट्रोल करता है। तो अभी क्वेश्चन आएगा कि कैसे कंट्रोल करता होगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस डायग्राम से मैं आपको समझाता हूँ कि ये जो आइरिस है, ये आइरिस अगर कॉन्ट्रैक्ट होगी यानी कि सिकुड़ेगी तो उस कंडीशन में ये थोड़ा सा नीचे फैल जाएगी, जिससे कि प्यूपिल की साइज छोटी हो जाएगी। और वहीं पे अगर ये आइरिस रिलैक्स हो जाएगा तो ये ऊपर चले जाएगा, जिससे कि प्यूपिल की साइज बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स, ये जो आइरिस है वो कॉर्निया के पीछे का डार्क मस्कुलर टिश्यू होता है जो कि प्यूपिल की साइज को कंट्रोल करता है। तो चलिए नेक्स्ट पार्ट को कवर करते हैं अब, जो कि है प्यूपिल। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, जैसे कि अभी हमने डायग्राम में डिस्कस किया था कि आइरिस के बीच में एक छोटा सा स्मॉल ओपनिंग एरिया होता है जिसको हम बोलते हैं प्यूपिल। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, ये जो प्यूपिल होता है ये डिसाइड करता है कि कितनी अमाउंट ऑफ लाइट जो है वो human eye में एंटर करेगी, यानी कि जितनी भी लाइट जो है वो human eye में जाएगी वो इस प्यूपिल के जरिए ही जाएगी, यानी कि जितनी भी लाइट human eye के अंदर जानी है वो इस प्यूपिल से ही होके जाती है। तो इस तरीके से हम ये बोल सकते हैं कि जो प्यूपिल होता है वो कंट्रोल करता है कि कितनी अमाउंट ऑफ लाइट है जो कि human eye में एंटर करने वाली है। तो जैसे कि स्टूडेंट्स, किसी के भी घर में कितनी लाइट एंटर करती है वो विंडो से डिसाइड होती है। इसी वजह से क्योंकि human eye में भी कितनी लाइट एंटर करने वाली है प्यूपिल डिसाइड करता है, इसलिए प्यूपिल को विंडो ऑफ द आई यानी कि आंख की खिड़की बोला जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की जो कि क्रिस्टलाइन लेंस। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, ये जो आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये वाला जो हिस्सा है इसको हम बोलते हैं क्रिस्टलाइन लेंस। और देखने से भी समझ में आ रहा है कि एक लेंस है और इसका शेप जो है वो है कॉन्वेक्स लेंस। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो क्रिस्टलाइन लेंस होता है वो बेसिकली कॉन्वेक्स लेंस होता है जो कि बना हुआ होता है फाइब्रस जेली लाइक मटेरियल का। तो जेली लाइक यानी कि चिपचिपा मटेरियल होता है और फाइब्रस यानी कि पतले पतले धागे टाइप के तंतु होते हैं, टिश्यूज होते हैं जिससे मिलकर के ये लेंस बना होता है। और जैसे कि आपको पता है कि कॉन्वेक्स लेंस का काम क्या होता है कि हमें कॉन्वेक्स लेंस जो है वो हमें रियल इमेज देता है और साथ ही साथ इन्वर्टेड यानी कि उल्टी इमेज देता है। और इसको हमने ऑलरेडी इन डिटेल में पिछले चैप्टर में लाइट वाले चैप्टर में पढ़ के आए हैं। फिर भी मैं आपको बताता हूँ एक कंडीशन कि मान लीजिए यहाँ पे कोई एक ऑब्जेक्ट या बॉडी खड़ी है, तो इस ऑब्जेक्ट या बॉडी की जो इमेज बनेगी वो रेटिना पे बनती है। रेटिना क्या होता है फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट्स कि हमारे आंख का जो पर्दा होता है जहाँ पे सब चीजें इमेज बनती है उसको हम बोलते हैं रेटिना, जो कि पीछे वाले हिस्से को बोलते हैं। तो इस ऑब्जेक्ट की इमेज रेटिना पे बेसिकली इन्वर्टेड बनेगी, उल्टी बनेगी इस तरीके से, और वो रियल बनेगी क्योंकि वो ऑब्जेक्ट हमारे आंख के सामने रियल में खड़ा है, तो इसलिए वो इमेज जो है वो रियल होगी और इन्वर्टेड होगी, और ये इमेज जो है वो रेटिना पे ही बनने वाली है। तो in summary students, crystalline lens की वजह से ही किसी भी ऑब्जेक्ट की इमेज जो है वो रेटिना पे बनती है।
तो क्योंकि हमने यहाँ पे रेटिना की बात की है तो चलिए नेक्स्ट पार्ट समझते हैं रेटिना क्या होता है। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ये बेसिकली एक पतली सी लेयर होती है। तो लेयर के लिए साइंटिफिक वे से हम जो वर्ड यूज करते हैं वो होता है मेम्ब्रेन। मेम्ब्रेन यानी कि बहुत पतली सी लेयर होती है। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो रेटिना है वो एक मेम्ब्रेन होती है बेसिकली, जिसके अंदर बहुत सारी हल्की हल्की लाइट सेंसिटिव सेल्स होती है आंख के पीछे वाले इस हिस्से में। तो बेसिकली स्टूडेंट्स ये लाइट यानी कि बहुत हल्की होती है, सेंसिटिव सेल्स होती है, पतली पतली सेल्स होती है। तो होता ये स्टूडेंट्स, जब इमेज बनती है इस रेटिना पे तो यहाँ से इस रेटिना के बैकएंड में पीछे साइड पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जो है वो जनरेट होते हैं। तो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स इसलिए जनरेट होते हैं क्योंकि human eye को ब्रेन को सिग्नल भेजना होता है कि हम कुछ देख रहे हैं, तो ये ब्रेन को पता होना चाहिए। तो ब्रेन तक सिग्नल भेजने के लिए रेटिना के पास उसके पीछे वाले हिस्से में ऑप्टिक नर्व लगे होते हैं जो कि ये काम करता है। फिलहाल आपको इतना पता होना चाहिए कि जो रेटिना है वो जो भी इमेज देखती है उस इमेज को ब्रेन को भेजने के लिए वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को जनरेट करती है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट पार्ट जो कि ऑप्टिक नर्व। तो जैसे कि स्टूडेंट्स आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये हमारी रेटिना थी एंड इसके ठीक पीछे यहाँ पे ये पतले पतले धागों के रूप में निकली हुई एक स्ट्रक्चर है जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिक नर्व। तो होता ही स्टूडेंट्स, रेटिना जैसे ही इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जनरेट करती है तो ये ऑप्टिक नर्व जो है इन इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को ब्रेन तक पहुंचाने का काम करते हैं, माइंड तक पहुंचाने का काम करते हैं, क्योंकि जब तक ब्रेन को पता नहीं होगा तब तक हमारी बॉडी रिएक्ट नहीं करती किसी भी चीज को। तो बेसिकली ये जो ऑप्टिक नर्व होते हैं ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को रेटिना से लेकर के ब्रेन तक पहुंचाने का काम करते हैं। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की जो कि है विट्रियस ह्यूमर। तो बेसिकली स्टूडेंट्स ये जो आप हिस्सा देख रहे हैं क्रिस्टलाइन लेंस और रेटिना के बीच वाला, यहाँ पे बेसिकली एक लिक्विड भरा हुआ होता है जिसको हम बोलते हैं विट्रियस ह्यूमर। तो ये जो लिक्विड होता है जिसको हम फ्लूइड बोलते हैं, ये पानी के जैसे होता है बिल्कुल, क्योंकि एकदम क्लियर साफ होता है और कलरलेस होता है, जैसे कि पानी का कोई कलर नहीं होता वैसे ही इस विट्रियस ह्यूमर का भी कोई कलर नहीं होता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स इस डायग्राम में आप दो चीजें और देख सकते हो जिसको डिस्क्राइब करने की जरूरत नहीं, पर आपको पता होना चाहिए। क्रिस्टलाइन लेंस और कॉर्निया के बीच में भी एक लिक्विड भरा होता है, फ्लूइड भरा होता है जिसको हम बोलते हैं एक्वियस ह्यूमर। एंड इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आइरिस है और जो लेंस है इसके ठीक पीछे साइड पे ये कुछ मसल्स होती है जिसको हम बोलते हैं सिलियरी मसल्स। इन सिलियरी मसल्स के हेल्प से जो ये क्रिस्टलाइन लेंस है इसके फोकल लेंथ को भी चेंज किया जा सकता है। यानी कि आपने कई बार देखे होंगे कि कोई चीज हमको नहीं दिख रही है दूर की तो हम उसको आंखों को प्रेस करते हैं, छोटा करके देखते हैं, तो अब ये सिलियरी मसल्स जो है वो उस लेंस की फोकल लेंथ को एडजस्ट करता है ताकि जो, जो चीज हमको क्लियरली नहीं दिखाई दे रही है उसकी इमेज रेटिना पे बन जाए, जिससे कि वो हमें क्लियरली दिखाई दे। तो फिलहाल आपको बस इतना ही माइंड में रखना है कि जो सिलियरी मसल्स होती है वो क्रिस्टलाइन लेंस की फोकल लेंथ को एडजस्ट करती है। तो ये डिटेल्स थी human eye के बारे में। आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।